हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम है HARSH MALHOTRA CLASSES, जहां पर हम अकाउंटिंग, GST, इनकम टैक्स से रिलेटेड सभी practical और थ्योरेटिकल नॉलेज को शेयर करते हैं। दोस्तों, आज से मैं आप सबके लिए GST के practical सिनेरियो की एक प्लेलिस्ट क्रिएट करने वाला हूं, जो कि आपको एक बिगनर Accountant से सीनियर Accountant बनने में आपकी हेल्प करेगी। आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर, जिससे अगर फ्यूचर में अगर आपको कोई वीडियो हम अपलोड करें तो उसकी आपको नोटिफिकेशन मिल जाए एंड ईजिली आप उस वीडियो को विदाउट डिले करें देख पाएँ। तो जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, हम, हमारा जो मेन टॉपिक है आज वो है GST। हम GST के बारे में थोड़ा सा बेसिक पढ़ेंगे कि what is GST, GST से पहले कैसा लॉ था, GST से कैसे कैसे पहले टैक्सेशन होती थी, अकाउंटिंग कैसे होती थी। तो थोड़ा सा हम बेसिक पढ़ेंगे एंड नेक्स्ट वीडियो में हम GST रजिस्ट्रेशन कैसे होता है वो सीखेंगे। तो जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पे देख पा रहे हैं GST, goods and service tax. सबसे पहले तो मैं आप सबसे जानना चाहूँगा कि what is GST, GST होता क्या है। तो GST क्या होता है उसके लिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा। हम पहले तो GST के अंदर क्या-क्या चीज़ें पढ़ेंगे, what is GST, GST concept and basics, cascading effect of all tax, GST से पहले जो टैक्स था उसके बारे में पढ़ेंगे, and what is exactly GST। So आइए दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। What is GST? GST is known as the goods and service tax. It is an indirect tax which help replaced many indirect taxes in India such as the excise duty, VAT, service tax, CST. Many taxes को क्या करा है इसने, रिप्लेस कर दिया है। तो देखिए GST क्या है, GST is, is an indirect tax. अब आप सोचेंगे व्हाट इज इनडायरेक्ट टैक्स? तो इनडायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स होता है जिसका बर्डन एक पर्सन के ऊपर नहीं होता है, जिसका बर्डन एक पर्सन से किसी दूसरे पर्सन के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। जैसे अगर आप किसी रेस्टोरेंट में कुछ खाने गए हैं, ओके, तो आपने वहाँ पे फूड खाया होगा, आपने वहाँ से सर्विस ली होगी, क्या आपने वहाँ टैक्स दिया? आपने वहाँ टैक्स दिया रेस्टोरेंट को, बट रेस्टोरेंट की ड्यूटी बन जाती है कि वो ये टैक्स गवर्नमेंट को जमा कराएगा आपके बिहाफ पे। तो इसे हम कहते हैं GST। और ये जो टैक्स है ये लगता है हमारा supply of goods and services पे। चाहे आप किसी भी चीज़ की गुड्स की या सर्विस की अगर आप सप्लाई करेंगे या सप्लाई अवेल करेंगे, उन पे आपको GST एप्लीकेबल होगा। और चाहे तो आप सिंगल गुड्स खरीद रहे हो, चाहे आप सर्विस खरीद रहे हो, चाहे आप बहुत खरीद रहे हो, सर्विस और गुड्स, वहाँ पे आपको सिर्फ एक ही टैक्स देना होगा, उसका नाम होगा GST। सो अब हम देखते हैं GST ने कैसे किन किन टैक्सेस को रिप्लेस्ड किया है। तो देखिए GST ने पहला एक्साइज को रिप्लेस किया है। एक्साइज क्या होता है? जब आप कोई मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, सपोज मेरी एक फर्म है जिसके अंदर हम फैक्ट्री है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, शर्ट्स मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। तो जब हम शर्ट मैन्युफैक्चरिंग करते हैं तो हमें गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ता है जिसका नाम होता है एक्साइज ड्यूटी। सेकंड है वैट। वैट क्या होता है? जब आप कोई गुड्स एंड सर्विस को सेल करते हैं, गुड्स को सेल करते हैं तो आपको वहाँ पे वैट देना पड़ता है, और सर्विस जब आप अवेल करते हैं तो वहाँ पे आपको सर्विस टैक्स देना पड़ता है। तो ये अलग-अलग टैक्सेस को गवर्नमेंट ने क्या कर दिया है, रिप्लेस कर दिया है by the one name GST। अब GST के अंदर हमारे टाइप्स क्या हैं, तो वो जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, there are three types, CGST, SGST and IGST। CGST क्या होता है? Central goods and service tax, और CGST is collected by central government. मतलब जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे इंडिया में दो तरह की गवर्नमेंट है, central government and state government. एक और है union government, union territory, but हम मेनली बात करते हैं सेंट्रल एंड स्टेट की। तो सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करती है CGST, state government collect करती है SGST। SGST की फुल फॉर्म होती है state goods and service tax, and IGST की फुल फॉर्म होती है integrated goods and service tax, that is collected by central government, however distributed among the central and state. IGST एक ऐसा टैक्स है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट कलेक्ट करती है, बट एट द एंड जब कलेक्ट हो जाता है, कलेक्ट होने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो आपस में सेंट्रल, स्टेट एंड सेंट्रल आपस में उस टैक्स को शेयर करें। कितना परसेंट वो शेयर करेंगे ये हमें नहीं पता है, क्योंकि ये एज पर सेंट्रल होता है। ओके, सो नेक्स्ट है हमारा कि हमारा जो ओल्ड टैक्स था वो कैसा था। देखिए सेंटर में हमारे पास क्या था, ओल्ड टैक्स स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो सेंटर में हमारे पास था एक्साइज ड्यूटी जो कि मैन्युफैक्चरिंग पे लगती थी। भाई जैसा कि आपको मैंने बताया कि अगर हमारी कोई फैक्ट्री है, अगर आप वहाँ कोई भी चीज़ मैन्युफैक्चरिंग करें like shirt, pant, jacket, mobile phone, any cheese, anything you are you have manufacture there, you have to pay excise duty. And service tax, अगर आप कोई सर्विस अवेल करते हैं, जैसे आप होटल में गए, रहने गए तो रूम सर्विस हो गई, आपकी बाइक की सर्विस हो गई, आपकी कार की सर्विस हो गई, इंश्योरेंस सर्विस हो गई, तो इन सब पे आपको सर्विस टैक्स देना पड़ता था। And C S T, C S T is a central sales tax. Before GST there is a two tax, central sales tax and VAT. Central sales tax is वो होता है जब आप सपोज किसी वन स्टेट से लेके किसी अदर स्टेट में अगर आप कोई गुड्स की सप्लाई करते हैं, वन स्टेट मतलब दिल्ली से अगर आप मुंबई में कोई चीज़ की सप्लाई कर रहे हैं, परचेस या सेल कर रहे हैं, तो वहाँ पे आपको CST देना पड़ता था। और अगर आप विद इन द स्टेट कोई सप्लाई कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको वैट देना पड़ता था।
And custom duty, custom duty क्या होती है? लाइक अगर आप कहीं बाहर से इंपोर्ट करा रहे हैं, सपोज किसी अदर कंट्री से इंडिया में कोई सामान आ रहा है तो आपको वहाँ पे कस्टम ड्यूटी पे करनी पड़ती थी। एंटरटेनमेंट टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स होता है लाइक अगर आप किसी पीवीआर में गए या सिनेमा हॉल में गए और आपको मूवी देखनी है तो वहाँ पे आप एंटरटेनमेंट टैक्स भी दे रहे होंगे गवर्नमेंट को। लग्जरी टैक्स, अगर आप किसी लग्जरी होटल में रहने गए हैं लाइक रेडिसन ब्लू या किसी एनी एनी लग्जरी होटल में अगर आपने रूम लिया है रहने के लिए तो वहाँ पे आपको लग्जरी टैक्स देना पड़ता था। ऑक्ट्रॉय और एंट्री टैक्स, ऑक्ट्रॉय और एंट्री टैक्स का मीन्स होता है सपोज आपने कोई गुड्स यहाँ से बाहर भेजे हैं या बाहर से अंदर लेके आए हैं, मतलब आउटसाइड द कंट्री। अगर आप इंडिया से कहीं बॉर्डर, अगर आप बॉर्डर क्रॉस करते हैं और ट्रांसफ़र ऑफ गुड्स है वहाँ पे, तो आपको ऑक्ट्रॉय और एंट्री टैक्स देना पड़ता था। तो ये हमारा GST का सम बेसिक सा स्ट्रक्चर है। अब देखते हैं हम GST ने किन किन टैक्सेस को रिप्लेस किया है। All the below tax abolished by GST, like number one is excise duty, service tax, central sales tax, VAT, municipal tax, entry tax, luxury tax, service tax, lottery tax, advertisement tax and etcetera. That there is a number of taxes जिसको रिप्लेस करा है ओनली वन टैक्स से। मतलब अगर आपको आप कहीं सर्विस दे रहे हो या अगर आप कहीं गुड्स की सप्लाई कर रहे हो तो वहाँ पे आपको सिर्फ एक ही टैक्स देना है, क्या? GST. ओके, तो GST की एक वन रूल बन गया है that one nation and one tax. So.